हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? Welcome back WiFi study with Nandini. Discuss करेंगे सिक्स्थ ऑफ जनवरी के करंट अफेयर। जैसा कि आप सबको पता है कि हम डेज के बारे में चर्चा करते हैं, फिर अपनी क्लास में नेशनल और इंटरनेशनल जो भी न्यूज़ होती है, जो इंपॉर्टेंट खबरें हैं उसको शामिल करते हैं और लास्ट में रिवीजन की क्लास होती है। और साथ साथ Telegram के लिंक पर इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में जो हमारा कंटेंट है वो उपलब्ध है, तो आप पढ़ सकते हैं, नोट्स भी बना सकते हैं और किसी भी एग्जाम के आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप सबके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या क्या खास है आज हमारी क्लास में आपके लिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे विश्व युद्ध अनाथ दिवस के बारे में, जो हर साल 6 जनवरी को मनाया जाता है, यानी कि वर्ल्ड वॉर ऑर्फन्स डे, यानी युद्ध के दौरान जो बच्चे अनाथ हो जाते हैं उनको समर्पित है ये दिन। और अभी तक ये बताया गया है कि 2015 में जब आंकड़ा देखा गया तो ये बोला गया कि युद्ध के दौरान जो अनाथ हुए बच्चे हैं उनकी संख्या कितनी है, तो 140 मिलियन है। कितनी है? 140 मिलियन है। आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के ऊपर चर्चा करेंगे। यहाँ पर कुवेंपु पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? तो सबसे पहले कुवेंपु कौन थे? तो ये एक कन्नड़ कवि थे कुवेंपु, और उनकी याद में ये जो अवार्ड है वो दिया जाता है हर साल। तो इस बार ये कुवेंपु पुरस्कार 2023 की किसे दिया गया है ये यहाँ पर पूछा जा रहा है। और आपको मैं बता दूं कि जो कुवेंपु अवार्ड है इसके दौरान 5 लाख रुपए, एक प्रशस्ति पत्र और साथ में ही एक सिल्वर मेडल दिया जाता है। ओके, तो इस बार का जो ये पुरस्कार है दिया गया है, ये बंगाली लेखक हैं, इनका नाम है शीर्षेंद्र मुखोपाध्याय इनको, और इन्होंने 90 पुस्तकें लिखी हैं जिसकी वजह से ये पुरस्कार इनको दिया गया है, यानी कि जो इन्होंने उल्लेखनीय काम किया है उसकी वजह से ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। क्लियर? नेक्स्ट बात कर लेते हैं अंतरिक्ष विज्ञान नेतृत्व के लिए order of the British Empire सम्मान किसे दिया गया है? तो अंतरिक्ष के क्षेत्र में जो गुरुत्वाकर्षण है उसके बारे में जानकारी देने के लिए न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के नियम के बारे में जो बात कही थी उसको सिद्ध करने का काम इनके द्वारा किया गया था और इन्होंने जो अभूतपूर्व कार्य किया है इसकी वजह से इन्हें order of the British Empire सम्मान दिया गया है। इनका नाम यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो इनका नाम है प्रोफेसर एड्रियन क्रूज। क्या नाम है? प्रोफेसर एड्रियन क्रूज, इनका नाम जरूर याद रख लेंगे। ओके, क्लियर। और 2015 में इनके द्वारा जो गुरुत्वाकर्षण की तरंगे हैं उनकी खोज करी गई थी, तो जिसकी वजह से ही इनको ये प्राइज दिया गया है। ओके, नेक्स्ट बात कर लेते हैं यूरोपीय निवेश Bank के नए अध्यक्ष के रूप में किसकी नियुक्ति करी गई है। तो आज आज के दिन आपको नियुक्तियां बहुत ज्यादा मिलेंगी। तो यूरोपीय निवेश Bank के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति करी गई है, इनका नाम है नादिया कैल्विनो। क्या नाम है? नादिया कैल्विनो, इनका नाम जरूर याद रख लेंगे। एक जनवरी से इन्होंने अपना काम काज संभाल लिया है और इनको वर्नर होयर की जगह पर इन्हें अध्यक्ष बनाया गया है। Okay, N A R C L, okay, N A R C L के एमडी यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो N A R C L के एमडी यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में नियुक्त किया गया है, इनको स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, इनका नाम है पी संतोष। क्या नाम है इनका? पी संतोष। ओके, अच्छा, इनको नटराजन सुंदर की जगह पर यह स्थान दिया गया है। अब ये NARCL क्या है, किस तरीके की कंपनी है, इसके बारे में चर्चा कर लेंगे। तो इस कंपनी का फुल फॉर्म जान लेते हैं। नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है ये, यानी कि वो एसेट जो हमारे सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के द्वारा दिए गए हैं और वो बैड लोन में एक तरीके से परिवर्तित हो गए, यानी कि ऐसे ऋण जो बैंकों के द्वारा दिए गए हैं बट वो वापस नहीं मिले हैं, तो उनके लिए इस कंपनी का निर्माण किया गया है कि जो सार्वजनिक Bank है वो इस कंपनी में क्या करेंगे, उस ऋण को या उस बैड लोन को ट्रांसफर कर देंगे और ये रिकवरी करने का काम यानी कि वसूली का काम इस कंपनी के द्वारा किया जाएगा, जिसका नाम है नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन। ओके, समझ गए। अच्छा देखो, 30 नवंबर 2023 तक जो आंकड़े थे वो ये उस उस समय जो आंकड़े इकट्ठे किए गए थे उसके दौरान ये बताया गया कि 10 जो Bank है, सार्वजनिक क्षेत्र के जो 10 Bank है, उन्होंने नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी में 11,617 करोड़ रुपए का खराब ऋण हस्तांतरित किया है। तो आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा अमाउंट है, लोग बैंकों से ऋण ले लेते हैं बट उसको वापस नहीं करते। तो इससे निपटने के लिए इस कंपनी का निर्माण किया गया है भारत में। ओके, क्लियर। आइए नेक्स्ट चर्चा कर लेते हैं जल प्रबंधन के लिए किसको CII राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है। तो देखो, जल प्रबंधन के लिए यानी कि जो हम जल इस्तेमाल करते हैं, जो वाटर इस्तेमाल करते हैं, उसको दोबारा से किसे किस तरीके से रिसाइकिल किया जाए कि उसका दोबारा से हम रीयूज कर सके। तो इन सब क्षेत्र में काम करने के लिए जिस कंपनी ने अभूतपूर्व काम किया है उसको 2023 के लिए CII राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है। तो इस कंपनी का नाम यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो हीटो हीरो मोटो मोटोकॉर्प, क्या नाम है इस कंपनी का? हीरो मोटो कार्प। ये ऐसी कंपनी है जिसने इस तरीके का काम किया है। इसके इसका जो गुरुग्राम है वहां पर विद इन द फेस श्रेणी में इसको प्राइज दिया गया है। ओके, नौसेना के उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नौसेना के उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है दिनेश त्रिपाठी को। किसे नियुक्त किया गया है? दिनेश त्रिपाठी को। और 1 जुलाई उन्नीस सौ पचासी को इनकी कमीशनिंग हुई थी और उसके बाद से इनको उपाध्यक्ष बनाया गया है। 4 जनवरी 2024 से इनका कामकाज प्रारंभ हो गया है। ओके, आइए नेक्स्ट चार एक नेक्स्ट बात कर लेते हैं एयर आई ए का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये है शशि सिंह। तो शशि सिंह एयर आई ए के नए अध्यक्ष होंगे। इसका फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म जान लेते हैं, all India rubber industries association. क्या है? All India rubber industry association. Okay, clear. हाल ही में 10वीं शताब्दी का कदम्ब शिलालेख कहाँ प्राप्त हुआ है? तो देखो, 10वीं शताब्दी का है ये कदम्ब शिलालेख है, ये प्राप्त हुआ है गोवा में। जो दक्षिणी गोवा है वहां पर एक महादेव मंदिर है, महादेव मंदिर कहाँ पर है? तो दक्षिणी गोवा के काकोडा में है। और इसी महादेव मंदिर में दसवीं शताब्दी का ये जो एक शिलालेख है खोजा गया है। कन्नड़ और संस्कृत में इस शिलालेख पर लिखा गया है और इसको किसने पढ़ा है वो भी जान लेते हैं। तो देखो, मुल्की सुंदर राम शेट्टी कॉलेज के एक प्रोफेसर हैं जिनका नाम है प्रोफेसर टी मुरुगेशी, इनके द्वारा और पर्यावरणविद हैं राजे राजेंद्र केरकर, इन दोनों ने इस जो ये जो कदम शिलालेख है इसकी पहचान करी है और इसको पढ़ने का काम किया हुआ है। कन्नड़ और संस्कृत भाषा में लिखा है। कहाँ पर मिला है? तो दक्षिणी गोवा के जो काकोडा है वहां पर महादेव मंदिर है, वहां पर ये शिलालेख मिला है। इस बात को समझ लेंगे। आइए बात करते हैं एडिडास के बारे में। एडिडास के बारे में हम सब जानते हैं, एडिडास के बैग, एडिडास के जूते। तो एडिडास चीन के बाहर किस स्थान पर अपना पहला एशियाई जीसीसी स्थापित करेगा? तो जो एडिडास है वो अपना पहला चीन के बाहर पहला एशिया में जीसीसी स्थापित कर रहा है। कहाँ पर स्थापित कर रहा है? तो तमिलनाडु में। तमिलनाडु यानी भारत का जो स्टेट तमिलनाडु, वहां पर इसको स्थापित किया जाएगा। जर्मन कंपनी है और इसका मुख्यालय आपको जर्मनी के हार्जोजे नौराच बवेरिया में देखने को मिल जाएगा। ओके, आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं पृथ्वी विज्ञान योजना का प्राथमिक उद्देश्य क्या है। पृथ्वी विज्ञान योजना, जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है कि पृथ्वी को समझने के लिए, पृथ्वी को जानने के लिए, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय की मदद से जो पृथ्वी का सिस्टम है उसको समझने के लिए इस योजना को लेकर आया गया है। पीएम मोदी जी के द्वारा इसका अनावरण भी कर दिया गया है। ओके, और ये जो पूरी योजना है वो चार हजार सात सौ संतानवे करोड़ रुपए की योजना है, 2021 से 2026 तक चलने वाली है। यानी ये जो कार्यक्रम है 2021 से स्टार्ट कर दिया गया है और 2026 तक ये चलने वाला चलने वाला है। ओके, क्लियर। स्पेशली पृथ्वी से संबंधित कौन-कौन सी घटनाओं का अध्ययन किया जाएगा? तो जो मौसम है, जलवायु है, जो भूकंप है, ज्वालामुखी जो फटते हैं या जो सुनामी आती है, जो पृथ्वी से रिलेटेड जितनी भी भौगोलिक घटनाएं हैं उन सब का अध्ययन किया जाएगा इस योजना के तहत। नेक्स्ट बात कर लेते हैं दुर्घटना हॉटस्पॉट को मैप करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये किस ऐप की मदद से ऐसा किया गया है ये भी जानेंगे हम। तो दुर्घटना हॉटस्पॉट को मैप करने वाला पहला राज्य बन गया है पंजाब। यानी अगर हम कहीं जाते हैं और हम हमें पता नहीं होता है कि रास्ते में कौन से ऐसे मोड़ हैं या कौन से ऐसे सड़क में क्या हो गया है जिसकी वजह से दुर्घटना हो सकती है, तो इस ऐप के माध्यम से पहले से ही आपको पता चल जाएगा कि इस स्थान पर हमें सही से गाड़ी चलानी है या बच कर चलना है, क्योंकि इस मैप के माध्यम से आपको ब्लैक स्पॉट देखने दिखने लगेगा। ब्लैक स्पॉट का मतलब ये है कि एक्सीडेंट वाला एरिया आ गया है। तो ये जो पूरा काम है ये किसने करा है? तो भारत का जो राज्य है पंजाब, उसके द्वारा करा गया है। और किस ऐप के मदद से किया गया है वो भी जान लेते हैं। तो ये जो ऐप है इसका नाम है मैपल्स ऐप। क्या नाम है? मैपल्स ऐप। और पूरी तरीके से स्वदेशी निर्मित है ये ऐप, यानी पूरी तरीके से भारत में ये ऐप बनाया गया है।
पंजाब की सरकार ने सात सौ चौरासी दुर्घटना क्षेत्रों को इसमें शामिल किया है और 1 जनवरी 2024 को पंजाब के जो डीजीपी थे उन, उनके द्वारा ये अनाउंसमेंट करी गई है। जो ब्लैक स्पॉट है वो आपको 100 मीटर की दूरी से ही देखने को मिल जाएगा। ओके, क्लियर, समझ गए अच्छे से बात। मैपल्स ऐप याद करेंगे जो क्या करता है, दुर्घटना से संबंधित जो क्षेत्र है उसके बारे में 100 मीटर पहले से ही आपको जानकारी देने लगता है। और सबसे पहला राज्य कौन सा बन गया है, तो पंजाब सबसे पहला राज्य बन गया है जिसने इस तरीके की मैपिंग करी है और सात सौ चौरासी दुर्घटना क्षेत्रों के बारे में उसने बता दिया है। ओके, आइए रिवीजन कर लेते हैं जो कुछ हमने कल पढ़ा उसका फटाफट। तो सबसे पहले बात करेंगे पांच किलोमीटर मैराथन का विश्व रिकॉर्ड किसने तोड़ा है, तो पांच किलोमीटर मैराथन का विश्व रिकॉर्ड तोड़ा गया है बिट्राइस चेबेट के द्वारा। किसके द्वारा? बिट्राइस चेबेट। और ये कौन है, तो ये केन्या की धाविका है, केन्या से बिलोंग करती हैं, केन्या की धाविका, और इन्होंने ये रिकॉर्ड तोड़ा है। 2023 के लिए ये रिकॉर्ड इनके द्वारा तोड़ा गया है। इसके बाद एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, तो एम एस स्वामीनाथन के बारे में बात करेंगे अगर, तो हरित क्रांति के जन्मदाता है भारत में। इनके द्वारा हरित क्रांति के माध्यम से जो भारत में गेहूं और चावल का उत्पादन बढ़ाया गया वो वो जरूर हमने अपनी पाठ्य पुस्तकों में पढ़ा होगा। तो इनकी याद में ये पुरस्कार दिया जाता है। ये पुरस्कार इस बार किसे दिया गया है, तो प्रोफेसर बी आर कंबोज को दिया गया है। किसे दिया गया है? प्रोफेसर बी आर कंबोज। और प्रोफेसर बी आर कंबोज कौन है, तो ये जो है जो हमारा हरियाणा है वहां पर चौधरी चरण सिंह, चौधरी चरण सिंह जो यूनिवर्सिटी, कृषि यूनिवर्सिटी है, उसके कुलपति हैं। ओके, क्लियर। सुप्रीम कोर्ट के किस न्यायमूर्ति को नलसा का कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया, तो नलसा का कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया न्यायमूर्ति संजीव खन्ना को। नलसा क्या है? नलसा एक ऐसा संगठन है, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है, एक वैधानिक ऑर्गेनाइजेशन है जो हमारे देश में गरीब लोगों को या जो जिनकी न्यायिक सेवाओं तक पहुंच नहीं हो पाती उन तक न्यायिक सेवाओं को पहुंचाना इसका प्रमुख काम है। तो इसके अध्यक्ष कौन बन गए हैं, तो इसके अध्यक्ष बन गए हैं न्यायमूर्ति संजीव खन्ना। पश्चिमी नौसेना कमान के flag officer commanding in chief के रूप में किसकी नियुक्ति करी गई है, तो ये नियुक्ति करी गई है संजय जस जसजीत सिंह की। किसकी नियुक्ति करी गई है? वाइस एडमिरल है संजय जस, जस, जसजीत सिंह, उनकी नियुक्ति करी गई है। आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं एयर इंडिया के कॉर्पोरेट मामले के विभाग के ग्रुप हेड कौन बन गए, तो एयर इंडिया कॉर्पोरेट मामले के विभाग के ग्रुप हेड बन गए पी बालाजी। स्क्रीन पर इनको आप देख भी सकते हैं। विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता के रूप में किसे बनाया गया, तो विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता होंगे रणधीर जायसवाल, इनकी नियुक्ति करी गई है। अडानी पोर्ट्स के एमडी, अडानी पोर्ट्स के एमडी यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में किसकी नियुक्ति करी गई है, तो अडानी पोर्ट्स के एमडी के रूप में नियुक्ति करी गई है करण अडानी की। किसकी नियुक्ति करी गई है? करण अडानी की। राम मंदिर राष्ट्र मंदिर, ओके, एक सांझी विरासत, ये पुस्तक है। इस पुस्तक का विमोचन किया गया है, कहाँ पर किया गया है, किसके द्वारा किया गया है वो जान लेते हैं। तो इस पुस्तक का विमोचन किया गया है आरिफ मोहम्मद के द्वारा। किसके द्वारा? आरिफ मोहम्मद के द्वारा। आरिफ मोहम्मद कौन है? तो केरला के जो गवर्नर है वो है, जो राज्यपाल है वो है आरिफ मोहम्मद जी। ओके, आगामी वाइब्रेंट गुजरात समिट, आगामी वाइब्रेंट गुजरात समिट के बारे में काफी ज्यादा हमने पहले भी पढ़ा था। ये जो वाइब्रेंट गुजरात है, ये स्कीम स्टार्ट हुई थी 2019 में और अभी इसका दसवां वर्जन होने वाला है। 10 से लेकर 12 जनवरी के बीच में इसकी बैठक होने वाली है। कहाँ पर होने वाली है? तो गांधीनगर में होने वाली है, जो गुजरात की राजधानी है। ओके, तो इसमें मुख्य अतिथि होंगे पेट्र फियाला। तो पेट्र फियाला कहाँ के प्रधानमंत्री ये पूछा जा रहा है, तो चेक गणराज्य के प्रधानमंत्री हैं। मोजाम्बिक के राष्ट्रपति और संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति भी इसमें शामिल होने वाले हैं। भारत का पहला आईएससीसी प्लस प्रमाणन किसे दिया गया है? तो ये हमने कल बात करा था कि आईएससीसी प्लस सर्टिफिकेशन दिया गया है रिलायंस इंडस्ट्री की, रिलायंस इंडस्ट्री को, क्योंकि जो जामनगर रिफाइनरी है पूरी दुनिया की सबसे ज्यादा तेल उत्पादन वाली जो सबसे बड़ी तेल रिफाइनरी के रूप में हम उसको जानते हैं। तो, तो रिलायंस इंडस्ट्री को दिया गया है ICC, ISCC plus certification. Okay, बतौर ब्रिक्स अध्यक्ष किस देश का कार्यकाल शुरू हो गया है? तो ब्रिक्स की अध्यक्षता इस बार कौन करेगा? रसिया करेगा, है ना। और रसिया ने अपना कार्यकाल भी स्टार्ट कर दिया गया है, कर दिया गया है रसिया के द्वारा ब्रिक्स से related. F I H hockey five, F F I H hockey five के विश्व कप क्वालिफायर की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो विश्व कप क्वालिफायर की मेजबानी करेगा ओमान। कौन सा देश करेगा? ओमान करेगा F I H hockey five की। ओके, क्लियर। तो इस सेशन में इतना ही। आई होप कि सारे क्वेश्चन आपने बहुत अच्छे से समझ लिया होगा। तो मेरे साथ बने रहने के लिए, मेरा हौसला बढ़ाने के लिए, मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। आप मेरे साथ बने रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और उन तक ज़रूर पहुंचाइए जिन लोगों को इस तरीके के कंटेंट की ज़रूरत है। फिर कल मिलेंगे नए विचारों के साथ में। टेक केयर, बाय बाय। खूब खुश रहना है, खूब मेहनत करते रहना है, जीवन में आगे बढ़ते रहना है और जो आप पर भरोसा करे उसके साथ हमेशा बने रहना है। Okay, bye bye.